आज का विचार है प्रिये दोस्तों की हमारी काया लगबग 37 ट्रिलियन सेल्स यानि कोशिकाओं की बनी हुई है तथा हमारा चित लगबग 86 बिलियन सेल्स जिसे हम नियूरोन्स कहते हैं से बना हुआ है हमारे चित की मेमरी लगबग 2.5 मिलियन गिगाबाइट है तथा एक नियूरोन लगबग 10 हजार और नियूरोन्स के साथ अपना संबंद बनाई रखता है इस प्राकृतिक रचना में हमारे कोशिकाओं में पड़े परमानू यानि एटम्स हर वक्त हरकत में हैं जिन पर हमारा कोई आदिपत्य नहीं है हमारा कोई नियंत्र नहीं है हमारा कोई अधिकार नहीं है महात्मा बुद्ध ने कहा था कि जब मैं एक बार अपनी आँख जपकता हूं तो यह परमानू छत सहत्र कोटी बार जनम ले लेते हैं उदे हो जाते हैं और फिर वे हो जाते हैं यानि एक सेकंड में छत सहत्र कोटी बार इनका जनम होता है और छत सहत्र कोटी बार इनकी मृत्य हो जाती है प्रिये दोस्तों कुछ ऐसा ही अनुसंधान 1968 में डाक्तर अल्वरिस ने बर्कले युनिवस्टी कैलिफोर्निया में अपने बबल चैंबर के द्वारा यह सिद किया था कि एटम लगबग 10 रेस टू पावर 12 पर सेकंड के वेग से उदे और वेय हो रहा है जिसके लिए उनको नुकलियर फिजिक्स में नोबल प्राइस से निवाजा गया था भगवान बुद्ध ने अनुभव किया था कि यह खटपट जो परमानवों की मेरे अंदर चल रही है वो मेरे भीतर की सच्चाई है और ऐसी ही खटपट बाहर ब्रमंड में भी चल रही है मेरी ये काया बुलबले ही बुलबले हैं तरंगे ही तरंगे हैं जो पैदा हो रहे हैं वे हो रहे हैं किसको पकड़ कर मैं अपना कहूँ किस शरीर चित सकंद को मैं मैं कहूँ और किस शरीर सकंद को मैं मेरा कहूँ सब कुछ इस ब्रमंड में जिसका आकार है वो आनित्य है सब कुछ परिवर्तन शील है तो फिर अनुराग कैसा, राग कैसा, द्वेश कैसा, मोह कैसा इहो पसिको यानि आओ और देख लो मानने की जरूरत नहीं है पहले देख लो फिर मान लेना यही बुद्ध का आमंत्रन था, यही बुद्ध की विपश्यना थी धन्यवाद प्रिये दोस्तों, मेरा आभार प्रिये दोस्तों, आप सब का मंगल हो, कल्यान हो, स्वस्थ मुक्ती हो